Hello friends, welcome to all EDUCATE ACADEMY. मैं हूं अविनाश कुमार। आज हम लोग बात करने वाले हैं एएलपी एंड टेक्नीशियन के प्रीवियस ईयर के कट ऑफ के, जो पिछले 2014 में फाइनल कट ऑफ गए थे, कुछ बोर्ड का कट ऑफ हम लोग यहाँ पर देखेंगे। आप लोगों को बोर्ड सिलेक्शन में बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, तो फाइनली इस पर एक वीडियो है आप सभी के लिए। और इस पर मैंने समय बचाने के लिए मैंने एक टाइप नहीं करके बनाया नहीं है, सिर्फ एक लिख कर आप सभी को बताने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर बोर्ड जो सिलेक्शन करना है सबसे कंफ्यूजिंग पॉइंट है, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन यहाँ पर कर रहे हैं सभी लोग को, मुझे भी कर रहे हैं। बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं बोर्ड कौन सा सेलेक्ट करूँ, ये बता पाना बहुत मुश्किल है कि आप कौन सा बोर्ड सेलेक्ट करें। तो बहुत सारे कमेंट को मैंने रिप्लाई नहीं दिया, इसी वजह से मैं क्या बताऊँ आप सभी को। मैक्सिमम कमेंट आ रहे हैं बोर्ड कौन सा सेलेक्ट करें, तो आप लोग खुद अपने अकॉर्डिंग डिसाइड करें कि कौन सा बोर्ड आपको सेलेक्ट करने के लिए अच्छा रहेगा। तो जो टॉप कट ऑफ जाते हैं, हाई कट ऑफ जाते हैं बोर्ड का, वो कट ऑफ हम लोग यहाँ पर देख लेंगे कौन कौन से बोर्ड के हाई कट ऑफ जाते हैं, और उस बोर्ड को आप छोड़कर जैसे आपका स्कोर कम है तो किसी और बोर्ड के ऊपर आप ट्राई कर सकते हैं। आपके पास जो सी बी टी टू है उसमें आप अच्छा कर सकते हैं। तो आपका जहाँ पर आप जिस बोर्ड में लोकल बोर्ड में है, जैसे आप पटना रीजन में है, तो पटना रीजन आपके लिए बहुत बेस्ट है यदि आप स्कोर सी बी टी टू में बेस्ट कर सकते हैं तो। तो जिस तरह से आपके ऊपर ये डिपेंड है। तो चलिए हम लोग डायरेक्ट कट ऑफ के ऊपर आते हैं। यहाँ पर सिर्फ हम लोग जानेंगे एएलपी का कट ऑफ, ठीक है। एएलपी का जो फाइनल कट ऑफ जो बने थे उसके लिए तो सबसे पहले हम लोग को जो सामने बोर्ड है अजमेर बोर्ड का, तो ये अजमेर जो बोर्ड थे सी बी टी वन में इसका कट ऑफ, यानी वहाँ उस समय सी बी टी वन ही होता था, एक ही एग्ज़ाम होते थे, वो भी ऑफलाइन एग्ज़ाम होते थे। अब यहाँ पर सी बी टी वन और सी बी टी टू हो रहे हैं, पर वहाँ पर पहले जो एग्ज़ाम होते थे सिर्फ एक ही एग्ज़ाम के ऊपर कट ऑफ बने बनाए जाते थे, बस वो नंबर ऑफ मल्टीपल जो पंद्रह गुना रिजल्ट होते वो कम घटते जाते थे। उस समय आठ गुना था, उसके बाद जो सी बी टी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में है उसमें तीन गुना या चार गुना कर दिया गया, इसी तरह से किया जाता था। अब यहाँ पर डायरेक्ट सी बी टी वन में आपको पंद्रह गुना रिजल्ट दिया जा रहा है, मतलब उस समय अकॉर्डिंग देखा जाए। फाइनल कटऑफ के ऊपर बात करते हैं, ये है टीयर वन, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गए उसके बाद ये हुआ। अब ये final cut off document verification के बाद ये जो कट ऑफ कट ऑफ जो है sixty one point six nine percent U R के थे, S C fifty one point six nine, S T थे fifty three point one zero, O B C fifty seven point six six, ये अजमेर बोर्ड के कट ऑफ थे। अब बात करते हैं बेंगलुरु बोर्ड का। जो बेंगलुरु बोर्ड का है उसका कट ऑफ कितने गए थे तो ये देखते हैं। तो यहाँ पर जो फाइनल कट ऑफ गए थे sixty three point four four six S C fifty four point six eight eight, S T fifty three point five nine और O B C sixty two point one four, ये कट ऑफ थे बेंगलुरु बोर्ड का। अब देख लेते हैं आगे भुवनेश्वर बोर्ड, ये कट ऑफ बहुत हाई जाते हैं इस बोर्ड में। नॉर्मल इस बार भी कट ऑफ नॉर्मल नहीं रहेंगे। इस बोर्ड का कट ऑफ जो सी बी टी टू का final C B T two best पर कट ऑफ बनेगा आपका, तो सी बी टी टू का कट ऑफ जो ये भुवनेश्वर बोर्ड में यहाँ पर भी नॉर्मल इस बार भी नहीं जाएंगे। यानी अभी जो आएगा कट ऑफ वो तो नॉर्मल रहेंगे, पर उसके बाद जो सी बी टी टू के बाद आपका मेरिट लिस्ट बनेगा ये नॉर्मल नहीं रहेगा। यहाँ पर आपको कुछ कोशिश करना अच्छा करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर देख लेते हैं यू आर का जो फाइनल गैप बने थे seventy three point four three, S C sixty point eight nine और S T fifty four point eight seven और बस इतना ही है। ओ बी सी सेवेंटी के आसपास, ओ बी सी जो कट ऑफ बने थे सेवेंटी पॉइंट ज़ीरो फाइव ये कट ऑफ बने थे एस एस एन लोको पायलट के फाइनल। इलाहाबाद का देखते हैं, इलाहाबाद बोर्ड के sixty seven point nine three cut off बने थे उस समय दो हज़ार चौदह में फाइनल कट ऑफ, और O B C sixty two point zero four, S C category fifty five point six zero और जो एस एस टी कैटेगरी थे इनके लिए forty nine point nine eight cut off थे। रांची बोर्ड seventy one point eight one, ये भी बोर्ड बहुत कट ऑफ अच्छे जाते हैं। ये ये बोर्ड आपको खुद अपने ऊपर डिपेंड करे। इलाहाबाद बोर्ड, चंडीगढ़ बोर्ड, भोपाल, भुवनेश्वर, भोपाल तो नॉर्मल रहते हैं, पर भुवनेश्वर बोर्ड, ये सारे बोर्ड जो हैं आपको कट ऑफ हाई जाते हैं। चाहे दिल्ली हो, दिल्ली हो, ये सारे बोर्ड आपको कट ऑफ हाई जाते हैं। इस बोर्ड को आप छोड़कर आप बेहतर नहीं कर सकते, मेंस आर सी बी टी टू में ज़्यादा बेहतर नहीं कर सकते, तो इस बोर्ड को छोड़कर जाए। हाँ, जिनके आपके अंदर पूरा विश्वास है कि आप इस सी बी टी टू में बहुत बेहतर कर सकते हैं, तो आपके लिए ये बोर्ड बहुत अच्छा है। इस बोर्ड में आपका मैक्सिमम चांसेस रहेंगे रिजल्ट के लिए। जैसे मुंबई बोर्ड का आप देखते हैं तो sixty seven point four eight, sixty six point four three, sixty zero point sixty point three zero और एस टी कैटेगरी का जो था फिफ्टी नाइन। दिल्ली का देखते हैं तो दिल्ली सबसे ज़्यादा कट ऑफ हाई गए थे eighty seven point six seven, eighty one point six seven, seventy seven point two three, sixty seven point four nine ये कट ऑफ थे। कोलकाता seventy two point three three, sixty six point one six और sixty six point one six S C category के भी थी, ओ बी सी कैटेगरी के दोनों लगभग एक प्रॉक्स सेम थे। और जो एस टी कैटेगरी थे fifty four point four five. Bhopal का हम लोग देखते हैं तो Bhopal fifty three point six one और जो forty one point seven five और forty five point three five और four thirty six point five six, ये एस टी कैटेगरी हो गए, एस सी, ओ बी सी और ये हो गए यू आर. अब आते हैं चेन्नई। चेन्नई 57.76, ये बोर्ड आपके लिए बहुत बेहतर है। आप सी बी टी टू में आप नॉर्मल, नॉर्मल स्टूडेंट हैं, आपको उतना स्कोर अच्छे नहीं कर पाएंगे, पाने कर सकते हैं आप, पर कोशिश उतने से आपका मैथ उतना बेहतर नहीं है, तो इस वजह से आप डरते हैं। तो आपके लिए जो बेहतर बोर्ड है, आप दूर जाना चाहते हैं तो सबसे बेहतर है कि साउथ इंडियन में किसी भी बोर्ड को सिलेक्ट कर लें। चेन्नई हो, बेंगलुरु हो, सिकंदराबाद बोर्ड हो, ये सारे में से किसी की भी एक बोर्ड को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। बस ये आपके ऊपर डिसीजन है, आप खुद अपने ऊपर सोचें आप कौन सा बोर्ड सिलेक्ट करना बहुत बेहतर समझते हैं। बेंगलुरु के देखते हैं तो 63.44, OBC 62.14, SC 54.68, ST 53.59, Jammu 63.78, OBC 60.47, SC 55.94, ST category 54.25। अब आपको यहाँ पर खुद सेलेक्ट करना है बोर्ड कौन सा सेलेक्ट करें। जैसे चंडीगढ़ बोर्ड, आप जो लोग पढ़ने में बहुत अच्छे हैं तो चंडीगढ़ बोर्ड, दिल्ली, पटना, रांची, गुवाहाटी, ये सारे रीजन जो है आपके लिए बेहतर है। इलाहाबाद बोर्ड आप बेहतर कर सकते हैं तो ठीक है। अब यदि आप बेहतर नहीं कर सकते, बहुत अच्छा एग्ज़ाम में नहीं कर सकते, तो बेंगलुरु, जम्मू, भोपाल, अजमेर बोर्ड, तो अजमेर इस बार नॉर्मल नहीं रहेंगे, इस बार तो अच्छा कट ऑफ जाएगा। तो इस बार आप अजमेर 61.69 है, तो इस बार आपको बहुत अच्छे लेवल पर इस, इस बोर्ड का कट ऑफ जाएंगे, तो अजमेर आप छोड़ दें। फिर साउथ इंडियन के चेन्नई, चेन्नई आप सेलेक्ट करें और सिकंदराबाद, ये सारे बोर्ड आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से थोड़ा भी हेल्प मिला हो, तो हेल्प तो अच्छे मिल गए होंगे। और कोशिश थी कि कुछ बोर्ड के कट ऑफ है यहाँ पर, सारे बोर्ड को कट ऑफ है का कल ढूंढने में थोड़ा और समय लगेंगे, तो तब तक समय निकल जाएंगे आपका। सिर्फ फॉर्म फिलअप मात्र एक अक्टूबर तक चलने वाले हैं, तो एक अक्टूबर तक अपना बोर्ड फिलअप जो है आप तीस अक्टूबर तक ही कंप्लीट कर लें। इकतीस अक्टूबर, एक अक्टूबर को सर्वर डाउन, बहुत सारी दिक्कत आने लगते हैं, एरर आने लगते हैं, जिसकी वजह से आपको बोर्ड फिलअप में बहुत दिक्कत आएंगे। तो इससे बेहतर है कि आप तीस अक्टूबर तक कोशिश करें कि अच्छे से बोर्ड फिलअप कर लें, अपना पोस्ट प्रेफरेंस दे दें। आपका यदि बैंक अकाउंट डिटेल गलत है या फिर से बैंक अकाउंट डिटेल दे दें, वेरिफिकेशन फिर से कर लें, जिससे आपके जो पैसे वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाए। चलिए, इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। जय हिंद, जय भारत।